Toilet cleaner filling machine की इनिशियल setting kaise kre, क्योंकि ये मशीन स्पेशली बनाई गई है आपकी toilet cleaner को फिल करने के लिए। कॉन्टैक्ट पार्ट इसमें जितना भी है उसमें most of part non metal है, यानी कि प्लास्टिक है। ये पाइप, फीडिंग पाइप, अंदर का पाइप और ये पाइप सब प्लास्टिक है, टेफ्लॉन या प्लास्टिक का बना हुआ है। कॉन्टैक्ट पार्ट एसिड का कोई भी नॉर्मली मेटल का नहीं है, केवल बॉडी मेटल की बनी हुई है या केस जिसके अंदर में सिस्टम है वो मेटल का बना हुआ है। ये हमारा कंट्रोल पैनल है। setting करने के लिए हमारा पैनल जैसे ही मेन पावर ऑन होगी, ये मेन पावर का है, मेन पावर यहाँ पर इंडिकेशन जलेगा और कंट्रोल के अंदर लाइट आएगी, कंट्रोल पैनल के अंदर। जैसे ही मुझे पंप चलाना है तो पंप चलाने के लिए ये बटन हमें पुश करना होगा। ऑन की setting पर ये ग्रीन लाइट ऑन होगी और साथ में जैसे ये बंद होगी ये भी बंद हो जाएगा। यहाँ से setting kaise kre, इनिशियल setting बताते हैं। सबसे पहले हमें इस तरीके से सिस्टम को अटैच कर लेना है। फीडिंग पाइप फीडिंग वेसल के साथ अटैच करेंगे, नॉब को ऑन करेंगे। सबसे बेहतर है कि इसके बीच में पाइप में कहीं भी या यहाँ पर इस लोकेशन पर आप एक एन आर वी दें। एन आर वी का मतलब है नॉन रिटर्निंग वॉल्व, क्योंकि लिक्विड harpic थोड़ा गाढ़ा होता है, गाढ़े को अपने ही वजन से वो वापस भी जा, जाने की कोशिश करेगा। एन आर वी देने की वजह से वो वापस नहीं जा पाएगा और पंप पर भी कोई लोड नहीं पड़ेगा। उसके बाद इनिशियल setting करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर setting चेंज कर सकते हैं। इसको स्क्वायर की को तीन सेकंड के लिए दबाएंगे, ऑन लिखा आ जाएगा। ऑन का मतलब है कि हमारा पंप कितनी देर चलेगा, यानी ग्रीन लाइट या पंप कितनी देर ऑन रहेंगे। ये ब्लिंक कर रहा है जीरो, इसको हम चेंज करेंगे। यहाँ पर ये नाइन, जैसे हम इसको दबाएंगे नीचे की तरफ nine eight seven and so on.
अगले वाली एक बार इसको दबाएंगे, अगला पॉइंट क्लिक करे, कर्सर क्लिक करेगा, उसको भी चेंज कर सकते हैं, घटा या बढ़ा सकते हैं इसी तरीके से। तो डिज़ायर्ड अमाउंट हमारे को जितनी चाहिए उसके अकॉर्डिंग, उससे आगे भी हम कर सकते हैं। नॉर्मली इसकी तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो हम इसको इनिशियल कंडीशन में एटलीस्ट हम इसको 30 सेकंड चलाएंगे ताकि हमारा लिक्विड नोजल तक आ जाए। नीचे इसी तरीके से कोई वेसल रख लेंगे, बाल्टी वगैरह, जिसमें हमारा मटेरियल आ जाएगा। जैसे ही नोजल से सारा मटेरियल निकलना शुरू होगा तो ये ऑन पे रखना है हमें इनिशियल स्टेज में ज़्यादा देर के लिए। उसके बाद हम जैसे ही इसको तीन सेकंड के लिए दबाएंगे, ये ऑफ की सेटिंग, यानी कितनी देर ये बंद होगा, कितनी देर में हम अपना दूसरा बोतल उठाकर रख सकते हैं। इसको नौ सेकंड हमने सेट किया है, नौ को आप घटाकर आठ कर सकते हैं, सात कर सकते हैं, छः कर सकते हैं, दो कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा। इसको तीन सेकंड के लिए फिर दबाइए, आपकी सेटिंग चल जाएगी। ये तो हो गई इनिशियल सेटिंग। जब आपका एक बार लिक्विड यहाँ तक आ जाए, यहाँ से डिस्पेंस होना शुरू हो जाए, उसके बाद अपनी सेटिंग को एक बार चेंज कीजिए। दोबारा फिर इस की को तीन सेकंड के लिए दबाइए। मान लीजिए हमारा लिक्विड पाँच सेकंड में दो सौ एम एल निकल रहा है, तो हमें तो पाँच सेकंड में दो सौ एम एल चाहिए। अब वो सेटिंग हम यहाँ से करेंगे इस कर्सर से, तीन का दो एक जीरो। स्क्वायर की को दबाएंगे, कर्सर आगे गया, हमने कहा पाँच सेकंड के अंदर इसको बढ़ा के पाँच कर लिया। फिर एक बार दबाया, ये अगले कर्सर पर पहुंच जाएगी। फिर इसको तीन सेकंड के लिए दबाएंगे, ऑफ आ जाएगी। जितनी सेकंड के लिए हमें इसको ऑन या ऑफ करना है, सपोज कीजिए मैं नौ सेकंड ही लेके चलता हूँ कि हमें इतने टाइम के अंदर अपनी बोतल उठा के रखने का मौका लग जाए। इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे, हमारी सेटिंग आ जाएगी। अब सपोज कीजिए मुझे आधा लीटर भरना है या एक लीटर भरना है। एक लीटर का एग्जांपल ले लेते हैं। एक लीटर आपका बारह सेकंड के अंदर आ रहा है। क्या करें, दोबारा फिर जाएं, लॉन्ग प्रेस करें तीन सेकंड के लिए, ऑन सेटिंग आ जाएगी, ऑन लिखा आ जाएगा। इसको कीजिए वन, हम बारह बोल लेते हैं, एक बार फिर दबाइए, इसको टू कीजिए और एक बार और दबाइए, फिर लॉन्ग प्रेस कीजिए। लॉन्ग प्रेस का मतलब तीन सेकंड के लिए दबाइए, लंबा दबाइए। फिर एक बार शॉर्ट प्रेस, फिर शॉर्ट प्रेस, फिर एक बार और लंबा दबाइए, यानी लॉन्ग प्रेस कीजिए। ये आपकी सेटिंग हो गई अब एक लीटर के लिए, या आपका जो भी आता है उस तरीके से। अब हमारा पंप बारह सेकंड के लिए लिक्विड को डिस्पेंस करेगा। तो इस तरीके से अब देखिएगा, मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। पहले से कई गुना आ गया। पाँच सेकंड में बहुत कम वॉल्यूम आ रहा था। ये।